हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो और चैनल आज मैं आपको फ्रिल वाला दुपत्ता बना के दिखाऊंगी सो गाइस लेट गेट स्टार्टिट यह मेरा वाइट कलर का नेट फैप्रिक का दुपत्ता है इसके इस दोने साइज में फ्रिल लगाऊंगी जिसे रॉफल भी बोलते है तो गाइस लेट गेट स्टार्ट इड़ रॉफल बनाने के लिए मैंने 1.5 mm कपड़ा लिया है जो जॉटजट का है फैप्रिक को मैं पहले ओपेन कर लेती हूं अच्छे से भीछा लेती हूं इसको यह फैप्रिक का मैं इसलिए मैं इसे 4 फोल्ड करूंगी ताकि मुझे ए पराबर कर लेती हूं 5 इंच का रुफल बनाना है मुझे तो इसको में देखते हूं तो यह 6 इंच है यह पूरा टोटल हाफ इंच मेरे स्टिक्टिंग मर्जिंग में जाएगा अब इन फोर्क पीसेस को मैं अलग कर लोंगी कट कर लेती हूं पहले सबसे पहले तो यह आराम से कट करेंगा इधर तो कपड़ ना हो क्योंकि इस लिपरी कपड़ा इसले को अच्छे से कट करिए कर दो कर दो करेंगे ठीदेखते हैं अच्छेट हैं झाय हम्या जाएग यह फोर पीज़ डोएं आप रहेको कटके हैं अब इने जॉइन करूंगे यह कुपार्ए टोटोसी को सारे पिसर रोटी है एपर тесьब देख सकते हैं अब मैं इस पे कच्छी चलेबीya कर्णी की जिसरे मुझेस बनाने में मुझे依े बड़ी आप यहां से में बड़ी स्लाइड देना इस पर स्टार्ट करूंगी तो आप सेलेक्टर को एप और लेंद को फोर पर रखिए इससे आप बड़ी बड़ी ठाके आएंगे आप इससे निडल के साहता से भी कर सकते हैं बड़ी ठाके बट मशीन से जल्दी होजागा क्योंकि हमें जादा फ्रिल चाहिए इसके लिए यह मैंने स्टिच कर लिया इसे मैं निकाल के थ्रेड को कट करूंगी थोड़ा एक्स्टर ही थ्रेड छोड़ना है क्योंकि हमें खीचना पड़ेगा दागा इसके लिए एक थ्रेड को पकड़के खीचना इससे ग्यदर्स बनते जाएंगे इस पर मैं पूरे पेच्छे से अग्यदर्स पना लेती हुए पहले सिफ एक ही दागा पकड़ना है कर दोड़ना है झाल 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 यह रफल बनके तयार हो गया इसका look देखी बहुत ही प्यार है इससे असानी से बना सकते हैं इसी मैंने बना जो की सैट इसक दिखा ज़ए दिखाए इसके कैसे बनाते आज़ स्थ्या है जो झोलें अधसरा घ्रकाउअपर लग以上 आप अपको कैसे बनाते हैं रफल में अधसि है अब इस रुफल को मैं अपनी दुपट्टे पर लगाऊंगी तो दुपट्टे को मैं पहले भी छालूंगी दुपट्टे का उल्टा सीधे साइद आपने हिसाब से देखके लगाएं तो दुपट्टे के सीधे साइड पर हcych रगानी है तो आप इस बात कर धießान दें कि द रफल को में दुपट्टे के ऊपर ऐसे इस तरह से रखोंगे आप भी ऐसा ही रखें फिर यह टॉन हो जाएगी तो फिनिशिंग इसके सही आएगी और फिर थ्रेट भी नहीं दिखेगा इसे आप अपने दुपट्टे पर अच्छे से पहले सेट करके रखी या तो आप चाहे तो इस पर कच्चा भी कर सकते हाथ से मैंने इस पर कच्चा चा कुछ नहीं खिया है मैं इस पर मशीन से सीधे लगाने वाली हूँ यहां से मैं अब इस पर रफल लगाना चलो करूंगी तो आप देखिए इस बात कथे हां देखिए कि रफल आप कई तो तर ना खिसके झाल खिसके प्याट हो तो आप कि शाने से चाह सुर्ण है dang कर दो चार। यह रॉफल को मैंने दुबट्टे से अटैश कर लिया है यह जो एक्स्ट्रा फैब्रिक से मैं कट करके याला करूंगी ऐसे में दुबट्टे के दूसरे साइड पर रॉफल लगाऊंगी तो मैं आपको दिखाती हो लगांके तो पट्टे का सीधा साइड लेना है और रॉफल को इस तरह से रखना है रखने के बाद इस पे स्टिच कर लूगी मैं यह जो बचा हुआ एक शो फैब्रिक है से में कट करके याला कर देती हूँ अब मैं यहां पे टॉप सीम लगाऊंगी इससे थोड़ा से बट यह जो फ्रॉफल लगस में थुड़ी सी मश्बूती आ जाएगी तो मैं इस पे टॉप सीम लगा ली थे पर उनफुट खेंग एक फेंप पे स्टीच कर सकते हैं एक बट मैं इस पे टॉप सीम लगा रही हूँ दूपत्य लगा लगाया लिए मैंने आपको मैंसे दिखाती हूँ यह जो एक्ष्ट्रोइ निकले हैं हैं दुपत्ते के साइट साइट फे जो से मेरे काड पर लूगा पेहले सीजर से कि गारं के चाइब पी और जोंद साइट के सिंटे करने आ पीग कर ओवि gotta आ पूरा पर लनूर बहुत है उपको करें कि आप चाहें तो पड़र के चाहि पी लकांव लगा Site के साइड साइड पर रुफल लगाया है आप अपने अकॉर्डिंग लगा सकते हैं यह रफल दुबट्टा बन के त्यार हो गया मेरा आप इसे देख सकते हैं अपने पुरानी दुबट्टे पे भी रफल लगा के इसको नया बना सकते हैं मैं अपने दुबट्टे को फोल्ड करके दिखाती हूं कि फोल्ड होने के बाद यह कैसा दिख रहा है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करना हो भूले थैंक्स वर वाचिंग तू अबट्टे कि अबट्सक्राइब करना है झाल लाईब करना है